फ्रेंड्स, मैं Priyanka, welcome to my channel. आज की ये रेसिपी आपको पसंद आती हो तो प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को दबाएँ और ये रेसिपी अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
इस रेसिपी को बनाने के लिए पहले एक पैन में थोड़ी सी पानी ले लेंगे ताकि दूध तलवे पे ना लगे और उसके बाद हमें इसमें ऐड करना है दूध। यहाँ पर मैंने एक लीटर फुल फैट मिल्क लिया है, आप अपने ज़रूरत के हिसाब से इसे ले सकते हो। पानी डालने से क्या होता है कि जब भी आप इसे तेज़ आंच में उबालेंगे तो ये तलवे पे लगने के चांसेस नहीं रहते हैं। तो इसमें से ही दो चम्मच दूध निकाल के साइड में रख देंगे, ये बाद में यूज़ करने के लिए है। तो अभी इस दूध को गैस में चढ़ा देंगे और गैस का फ्लेम हाई रखेंगे। गैस का फ्लेम हाई रख के हमें इसे पहले उबालना है। तो बीच-बीच में हमें इसे चलाते रहना है ताकि दूध कहीं पर भी ना चिपके। अगर ये चिपक जाते हैं बाई चांस तो इसका कलर बहुत ही ख़राब आते हैं और काला-काला या फिर ब्राउन जैसा पार्टिकल्स इसमें रह जाते हैं जो कि दिखने में बहुत ही गंदा लगते हैं। तो इसके लिए इसे बीच-बीच में ज़रूर चलाते रहें। तो दूध गर्म हो चुके हैं, इसके ऊपर झाग आ रहे हैं, तो इस स्टेज में इसमें डाल देंगे इलायची। यहाँ पर मैंने छोटी इलायची को हल्का सा कूट के इसमें डाल दिया है ताकि इसका बीज बाहर ना आए, लेकिन इसका जो फ्लेवर है पूरा दूध में आ जाए। तो इसे हम बाद में निकाल देंगे, पर अगर आप इलायची का पाउडर यूज़ करना चाहते हो तो उसे एकदम आखिर में ही यूज़ करें। तो यहाँ पर मैंने साबुत इलायची डाला है तो इसीलिए मैंने पहले ही डाल दिया है ताकि इसका जो फ्लेवर है वो पूरी तरह से दूध में आ जाए। तो गैस का फ्लेम हाई है, इसे चलाते रहना ज़रूरी है। इसे इस तरह से छोड़ के कहीं पर ना जाए तो दूध उछल के बाहर आएंगे और पूरा जो आपका रेसिपी है वो ख़राब हो सकते हैं। तो बीच-बीच में ज़रूर चलाते रहें और गैस का फ्लेम हाई रख के ये काम आपको करना है। तो जब तक कि दूध उबाल रहे हैं तो यहाँ पर हम चीनी का काम कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक पैन में चीनी डाल देंगे। यहाँ पर मैंने थ्री फोर्थ कप चीनी लिया है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से चीनी ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पर जो काम है, चीनी को हमें कैरमलाइज़ करना है। तो ध्यान रखिएगा कि पहले मीडियम फ्लेम पे रखें और जैसे ही चीनी पिघलने लगे तो उसका फ्लेम लो कर दें और दूध को छोड़ना नहीं है, उसे भी बीच-बीच में चलाते रहना है। पर एक बात और ध्यान रखने वाली है कि चीनी को जब हम कैरमलाइज़ करते हैं या फिर जलाते हैं तो उसका जो मिठास है वो कुछ हद तक कम हो जाते हैं। तो इस वजह से हमें चीनी को बहुत ही सावधानी से लेना है, बहुत ज़्यादा एक ही बार पे ना ले, बस इस तरह से ले और दूध में डालने के बाद इसे ज़रूर चेक करके देखें।
तो चीनी का कलर यहाँ पर चेंज हो रहे हैं। तो इसी स्टेज में क्या करेंगे, गैस का फ्लेम एकदम लो करेंगे, तो नहीं तो बाद में ये संभालना बहुत मुश्किल हो जाता है। चीनी एकदम से जल जाते हैं और बहुत ही बदबू आती है इसमें से, जो कि हमें इस रेसिपी के लिए नहीं चाहिए। तो एक स्पैचुला की मदद से इसे चलाते रहेंगे ताकि ये इवेनली कैरमलाइज हो जाए, कहीं पर ज़्यादा कहीं पर कम ऐसा ना हो, ऐसा होना भी नहीं चाहिए। तो इसके लिए इसे चलाते रहना ज़रूरी है और हाथ पे ये ना आए इस बात का भी ध्यान रखिए, क्योंकि चीनी की वजह से अगर हाथ जल जाते हैं तो बहुत ही बुरा असर होता है। मेरे हाथ में एक बार हुआ था तो वो बर्न का स्पॉट रह गया अभी तक, तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखिए। और यहाँ पर देखिए चीनी का कलर काफ़ी चेंज हो हो गए हैं, पूरे शहद की तरह है, इसका टेक्सचर कलर ऐसे ही होना चाहिए। और इस स्टेज में गैस का फ्लेम ऑफ कर दें और गर्मा गर्म आधा कप दूध इसमें हमें डालना है, क्योंकि हमें चीनी को हम ऐसे ही नहीं डाल सकते। तो इसे थोड़ा सा कैरमलाइज़ करने के बाद थोड़ा सा दूध के अंदर इसे हमें करना है। अगर आप चाहो तो थोड़ा सा पानी के साथ भी कर सकते हो, पर दूध के अंदर डालना ही ये बेहतर रहता है, इससे इसका टेस्ट अच्छे आते हैं। तो इसे डालने के बाद गैस का फ्लेम वापस से ऑन कर दिया और लो फ्लेम पे ही हमें इसे बनाना है जब तक कि ना दूध के अंदर चीनी पूरी तरह से डिज़ोल्व हो जाए। पर यहाँ पर अगर आप ठंडा दूध डालते हो तो दूध फट जाएंगे, ये हंड्रेड परसेंट चांसेस है कि आप ठंडा दूध डालोगे तो दूध फट जाएंगे। तो इसे प्रिवेंट करने के लिए गरम गरम दूध डालना चाहिए। और फिर उसे मैं वापस से जो दूध उबाल रहे थे उसके अंदर डालूंगी और इसे तेज़ आंच में हमें पकाना है ताकि जो भी पार्टिकल्स चीनी के आ, मतलब कैरमलाइज चीनी के रह गए हैं तो वो पिघल जाए और वो दूध फटने के चांसेस भी नहीं रहते हैं अगर गैस का आंच तेज़ हो। तो दूध भी यहाँ पर काफ़ी रिड्यूस हो चुके हैं। फिर उसमें हमने कैरमलाइज चीनी को ऐड कर दिया है और इसे हमें लगातार चलाते रहना है इस तरह से। तो इसमें थोड़ी सी चुटकी भर नमक हम ऐड कर देंगे, क्योंकि कोई भी मीठा चीज़ हो उसमें थोड़ा सा नमक डालने से उसका टेस्ट और ज़्यादा अच्छे है आते हैं। और kulfi में तो थोड़ा नमक डालना ही चाहिए। तो जो दूध हमने निकाल लिए थे उसके अंदर डाल देंगे आधा कप पाउडर्ड मिल्क। इसे डालने से इसका टेस्ट और ज़्यादा अच्छे आते हैं, जैसे मावा की तरह। और एक चम्मच कॉर्नफ्लावर इसमें ऐड कर देंगे ताकि इसका थिकनेस बनी रहे। और साथ में डाल देंगे सोडा। ये बेकिंग सोडा यानी कि मीठा सोडा है, बस चुटकी भर हमें इसे डालना है, इससे ज़्यादा नहीं। अभी आप सोच रहे हो कि kulfi में बेकिंग सोडा का क्या काम है। बहुत ही बढ़िया काम है। अगर आप एक चुटकी बेकिंग सोडा kulfi के अंदर डालोगे तो kulfi जो है हार्ड नहीं बनते हैं, soft kulfi बनते हैं। पर हाँ, इससे जो kulfi बनेंगे वो ice cream की तरह तो नहीं बनेंगे, लेकिन soft kulfi बनके तैयार हो जाएंगे। वरना बात वही रहेगा कि आपने चम्मच चलाया अपनी kulfi पर और वो जाके गिरे दूसरे की प्लेट में, इतना हार्ड हो जाते हैं kulfi.
तो soft kulfi बनाने के लिए एक चुटकी बेकिंग सोडा ज़रूर डालें। फिर इस मिक्सचर को हम डाल देंगे दूध के अंदर। और दूध के अंदर डालने के बाद इसे हमें लगातार चलाते रहना है क्योंकि इसमें कॉर्नफ्लावर है और कॉर्नफ्लावर चिपक जाने की चांसेस हंड्रेड परसेंट रहते हैं अगर आपने इसे सही तरीके से ना पकाया। मतलब चलाते रहना चाहिए, छोड़ना नहीं है इसको। और यहाँ पर आप देख सकते हो ऊपर काफ़ी झाग बन रहे हैं, वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर हमने बेकिंग सोडा डाला है तो इसीलिए इसमें झाग बनेंगे ही। तो अभी इसे हमें कुछ और रिड्यूस करना है मतलब इसका थिकनेस काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा हो जाए तब तक हमें इसे करना है, क्योंकि इसमें अभी वाटर कंटेंट बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इतना हमें थिकनेस चाहिए, वैसे ये अभी गर्म है और इसे हमें ठंडा करना है और ठंडा करने के बाद ये और ज़्यादा थिक हो जाते हैं। तो इतनी कंसिस्टेंसी में हमें इसे छोड़ना है। मतलब यहाँ पर मैंने एक लीटर दूध लिया था तो यहाँ पर करीब 400 ml के आसपास रह गए हैं। तो इतना हमें इसे पकाना है। तो इसे पहले पूरी तरह से ठंडा कर लेंगे और इसके अंदर जो हमने साबुत इलायची डाले थे उसे भी इसी स्टेज में निकाल लेंगे, क्योंकि इलायची का जो पूरा फ्लेवर है वो इसमें जा चुका है। अभी इलायची का हमें कोई काम नहीं। आप चाहो तो इसमें दूसरा कोई भी फ्लेवर जैसे कि गुलाब जल, केवड़ा जल जो कि kulfi में ज़्यादातर जाते हैं वो डाल सकते हो, पर मैं इसमें ज़्यादा कुछ नहीं डालूँगी क्योंकि मेरे एक जो फ्रेंड है, व्यूअर फ्रेंड है, उन्होंने मुझे कमेंट किया था कि सिर्फ दूध से बनने वाली कोई चीज़ आप हमें बताएँ, तो सिर्फ दूध से ही बने और कम से कम सामान में बन जाए, ऐसी ही चीज़ मैं आपको बता रही हूँ। और यहाँ पर देखिए दूध गाढ़ा होके इतना गाढ़ा हो चुके हैं और यही कंसिस्टेंसी हमें kulfi बनाने के लिए चाहिए। तो इस तरह का कप्स है मेरे पास, kulfi मोल्ड फ़िलहाल मेरे पास नहीं है और अगर आपके पास kulfi मोल्ड हो तो आप kulfi मोल्ड में डाल के इसे बना सकते हैं, वरना कोई भी जो कप या फिर कुछ भी हो जिसमें आप इसे बनाना चाहते हो उसमें आप बिल्कुल बना सकते हो। तो इसमें धीरे धीरे से इस मिक्सचर को डाल देंगे दूध के और जितना हो सके इसे भर के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए ये टोटल साढ़े तीन कप बने हैं हमारे। तो उसके ऊपर से इस तरह से क्लिंग रैप लगा देंगे ताकि इसके ऊपर बर्फ़ ना जम पाए। तो बर्फ़ को प्रिवेंट करने के लिए ऊपर से कोई भी ढक्कन या फिर इस तरह का रैप लगाना ज़रूरी है। अब इसे फ्रीज़र में रख देंगे ओवरनाइट के लिए या फिर 10 से 12 घंटे के लिए, क्योंकि kulfi जमने में थोड़ा टाइम लगता है, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। और ये देखिए हमारा kulfi पूरा सेट होकर तैयार हो गए हैं, एकदम soft kulfi बने हैं, ये हार्ड kulfi नहीं बने हैं। ये देखिए छुरी को इस तरह से लगाते ही आप समझ जाओगे कि kulfi आपकी हार्ड बनी है या soft. तो फिर इसे डिमोल्ड कर लेंगे।
और इस तरह की कप से डिमोल्ड करना भी बहुत आसान होते हैं। तो इसे इस तरह से निकाल लेंगे और उसके बाद आप चाहो तो ऐसे ही इसे सर्व कर सकते हो, या चाहो तो इसे स्लाइस में कट के थोड़ी सी डेकोरेशन वगैरह करके अच्छे दिखे इस तरह से भी आप इसे सर्व कर सकते हो। और जिस छुरी से आप इसे काट रहे हो उसे पहले से थोड़ी सी गर्म पानी के अंदर भिगो के रखें छुरी को, तो ये आसानी से कट के तैयार हो जाते हैं। और ये देखिए हमारा kulfi बन के तैयार हो गए हैं। इसे थोड़ी सी पिस्ताशियो के साथ गार्निश कर देंगे और उसके साथ ऊपर से थोड़ी सी गुलाब का पाउडर डस्ट कर देंगे। घर पर इसे ज़रूर ट्राई करके देखिए और फिर मुझे बताएं कि ये कैसे बनी है। तो चलिए फिर मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ।